सैन फ्रांसिस्को का ये Golden Gate Bridge एक इंजीनियरिंग मार्वल है जो जब उन्नीस में बना तो उस वक्त दुनिया का सबसे टॉलेस्ट और लॉन्गेस्ट सस्पेंशन ब्रिज था। इसकी लंबाई एक मील है जो सैन फ्रांसिस्को बे को पैसिफिक ओशन से जोड़ती है। इसकी मेन केबल जिसने ब्रिज को इतने सालों से तगड़ा रखा हुआ है, वो 36 इंच चौड़ी है और सत्ताईस वायर से मिलकर बनी है। इसमें 500 वर्टिकल सस्पेंडर रोप्स हैं जो ब्रिज को स्टर्डी रखती हैं। इस ब्रिज का यूनिक ऑरेंज कलर इसकी पहचान बन चुका है, जिसके पीछे लॉजिक यह है कि यहाँ पर फॉग यानी धुंध बहुत ज़्यादा होती है और धुंध में इसका ऑरेंज कलर बहुत प्रोमिनेंट हो जाता है। यही पेंट इसके स्टील को जंग लगने से भी बचाता है। इसके दो ब्रिज टावर 746 फुट लंबे हैं जो इसकी केबल्स पर बनने वाले प्रेशर को बैलेंस रखते हैं। इस ब्रिज पर सुबह और शाम के वक्त मैजिकल सीन्स होते हैं। स्पेशली सनसेट के टाइम पर ब्रिज के साउथ एंड से जो व्यू आता है वो जानलेवा है। Golden Gate Bridge पर सनसेट देखना आप अपने लाइफ गोल्स में ज़रूर ऐड कीजिएगा।